तो हेलो एवरीवन गुड मॉर्निंग और वेलकम बैक अगेंग तो दे चैनल और गाइस हम लोग निकल रहे हैं यहां से क्योंकि हमारा आज टारगेट जो है वह बहुत जादा एडवेंचर होने वाला है और बहुत जादा ब्यूटिफुल भी होने वाला है क्योंकि आज हमक मतलब सबसे ज्यादा हाट डे है और सुबह के साड़े छे बच चुके और हम लोग मतलब अपने होमस्टे से चैक आउट कर चुके हैं और निकल रहे हैं से फटाक से क्योंकि जल्दी से जल्दी हमको उंगलिगला प्रास करके वापस आना है और फिर यहां से जो हमारे फैल निकलते हैं से थोड़ी देर में और करते हैं अपने ब्यूटिफुल से डैकी शुरुबात एच को एंड जर्नी आज बहुत जाला ब्यूटिफुल रहने वाली है जैसे हम जा रहे थे तरफ और यहां पर पढ़ने लगती है स्नो बहुत भेंकर वाला स्नोफॉल स्टार्ट हो गया है और पिछले एक गंटे से हो रहा होगा कि यहां पर सबकुछ वाइट वाइट हो गया है और स्नूफ्लेक्स हारे बहुत भेंकर वाले हमारे पास तो स्नोचेन है यह नहीं तो गड़बड हो जाएगी अपनी पंच और तुशारवाई की ब्रहजा लेकर हम जा रहे है और स्नूचेन है इसलिए हमने डिसाइड कि हम आगे नहीं जाएंगे फोटी लाटो पहुंचने वाले थे हम लोग और यहां पर भयंकर वाला स्नूफल स्टार्ट हो गया यह आप देख रहे हैं और देखो यहां पर अल्रड़ी प्रेश ब्राफिक दम यह देखो और ब्लैक आइस भी बनेगी रोड पर जम जम के और जहां पर कच्चे रास्ते होते हैं वहां पर हमको फिर बहुत जादा प्रॉब्लम हो जाएगी इस वजह से हम आगे नहीं जा रहे हैं लेकिन यहीं पर थोड़ा बहुत एंजॉय करेंगे स्नूफॉल का मज़ा लेंगे और उसके बाद हम नीचे की तरफ जाएंगे वैसे देखो सूरस देवता निकल रहे हैं लेकिन स्नूफॉल के आगे भाई सूरस देवता की भी नहीं चल रही है आस तो हर जगा देखो आप वाइट वाइट हो चुका है जैसे हम जो है आगे बड़े हैं फोटिला टॉप प यहीं मतलब मेरी इच्छा थी यार 59 यहीं था मेरका की यह सुच तो मिलना चाहिए इसी जगा तो मिलने चीए थोड़ा वह थो स्टूफॉल होना चीह और हमको देखो थोड़ा सा स्टूफॉल मिल गया है तो गाई समने थोड़ा और आगे जाने का भी डिसाइड किया है क्योंकि जो स्टूफॉल था वह बंद हो गया हमने आदा घंटे खड़े ओके वेट किया था रोड पर और फ्टॉफॉल थोड़ा बंद हो गया सब्सक्राइब कम कम दिख रहा है पानी बन गया है तो हम सोच रहे थोड़ा और आगे जाएं देखके आए क्या सीन है क्या सीन शॉट नहीं है आगे जाके पता चलेगा अभी क्या हालत है आगे की वैसे लग रहा है कि अब प्रकट हो चुके अपने विक्राल र अब आगे कर दोड़ी तो चाहें आगे और यहां पर मिल गए तुशार भाई अगेन क्योंकि हम से पहले आगे आ गया थे इन्वेट साइड के तक हम आगे चाहेंगे और यहां पर देखो इन्होंने क्या किया है यह पूरा ब्लैक आई से नीचे दिखाओ मेरी गाड़ी यह पूरे टायर स्कीट मार रहे थे अब स्नोचेन निका लिए यहां पर गाड़ी चुमानी यह देखो अब जमने लग दिए यह देखो भाई मैं तो सोच रहा था ऐसा पर इधर भी लगा दिये और इधर बिच्छा रखी है इधर लगाएंगे भाई ने सोचा है यह अडवेंचर करेंगे ही करेंगे कुछ भी हो जाए और यहां पर देखो स्नोफॉल होने लग जाएगे नीचे बंद हो गया था इसलिए मैं डिशाइड कि मैं उपर जाता हू ब्लेका है यह देखो न देखो यह देखो यह देखो न प्लास्टिक वाली लगा रहे हो शूति रहती है यह यहां से आया अगी नीचे जाएगा तो यहां पर चल लिए स्वोचेन की तयारी हम तो यहां से वापस हो रहे हैं क्योंकि यहां पर ब्लाक साइज तो काड़ी ड़लान पर गड़ी है गेर में लगागे गड़ी कर रहां कि पीछे लेकिन चलो ठीक है अपर यहां पर तुशार भाई की फुल करा के और हम लोग यहां से वापस हो लेंगे और तुशार भाई आगे हमारे लिए वीडियो बनाकर लाएंगे हमारे यह वाला हिस्सा पूरा जाब हो गया है और बोला भी ली जा रहा है इतनी ठंड हो रही है था मैसा रहा है माँसली ठाव बैस पांधर थानी ऊंट कर सब्सक्राइब माँसली था सब्सक्राइब करें के तो सब्सक्राइब वहाई हमने एक टायर पर तो स्नोचेन लगा दिया अब हम दूसरे टायर पर स्नोचेन लगाने की करते हैं तैयारी यहां पर भी भिखरा हुआ है ना पकड़ जरा यह साइट करना है हमको करते हैं कोशिश यह जो चैन है यह ना तू देते माने में तो पड़ी रिया यह है यह यह चिपक रिए इसमें आप बरत में है चिपकेगी और यह यह ना करूंग अभी थोड़ी करना प्रिच आइस ही पहले करीदी जहले दो टूंद कपड़। Karma करो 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 avoid करो करो बस पकड़ जा इधार बें इस परिया इस यह ढ़ाई इसार्च करो यह हो जया जाएगा पहट वाँ बता रहों कैसे होगी है थोड़ी शी रही है ना जोड़ी शी अलबेटा रहे दाता ना तो मैंना टिकनी करनों कोई साथ अब अब आधा थोड़ी कैम्परा पकड़ी हो आज हम कैम्परा बहुत गंदा वाला किया थे हैं हम पर फंपर इस पर चलेंगे पता निज यह उड़ी आए ना यह तो सबस्त फ्रीक पीछल जादा इने इतनी पीछे निधी ती पीछे सा आलो को अगलो यह पड़ो रोगो रोगो पीछे हो पहटे इतनी पीसे ने पीछे नेए थी स्नोशें फोस्तिकुरु रू करो प्यार से पहले से उपर कुल दरको अब लो अब लो इस पर लगा दिया इस नोचे और अब थोड़ा करके रस्ती टाइट करने हैं बस मुह से क्लियर क्लियर बोलाने जारा है कि यह वाला हिस्सा पूरा जाम हो गया है इतनी ठंड है आप कोई बात नहीं निकाल देंगे निकाल देंगे पानी बन गया ना अभी ब्लैक आइस थी क्योंकि बाब मायनों संदा था हां को जाथन को दोंगेबियोग के पार कि सब्सेक् counting गार इस और क्योंड नेजार की दिय्विव नेदार्बी देख और साथ जोफान रखेंगे सारे पहाड वाइट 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 वाहें होॉई को लग रहे रात से पढ़ दिया है रात ही बादल हो रखितना है हमने मैंद करके यहां पर दोनों टायरों पर स्वोंचेन बन दिया यह देखो तुशार भाई अच्छे से एक्सपेडिशन करके आओ अडवेंचर करके हमारे पास नहीं है तो हम लोग यहां से वापस जा रहे हैं हम यहां तक भी यह बहुत बड़ी बात है यहां से फोटिला तोड़े रह गया उसके बाद अब हम यहां से निकल रहे हैं वापस तुशार भाई जा रहे हैं आगे एक्सपेडिशन करने भाई अच्छे शॉट्स ले रहा टेक्चर वीव बना के लाना ठीक है चलो ठीक है बाई-बाई-गाई टेक केर चलो ठीक है तुशार भाई आराम से चलाना वैसे अच्छे पर अच्छे पर अराम से गाड़ी चलानी पड़ती है बाकी देखना केरफुली चलाना ठीक है चलो बढ़ो आगे बोलो शंकर भगवान की जाए तो यह देखो फोर भाई-टू के साथ expedition करना चलो भाई आराम से कोई दिक्षत नहीं है थोड़ा मुवमेंट बना के हां मुवमेंट बना के हां मुवमेंट बना के सही है बाई सही चल रही है चलो ठीक है गाइस यहां से करते तो शार भाई को बाय और निकलते हैं हम लोग भी वापस क्योंकि मौसम खराब होता जा रहा है बत्त बत्तर होता जा रहा है जितना जल्दी यहां से निकल जाएंगे उतना ज्यादा ठीक रहेगा वरना गाड़ी स्केट करेगी स्लिप करेगी दिक्कत होगी ब्रेक मारेंगे तो प्रॉब्लम होगी तो इस विज़े से हमको यहां से जल्दी निकलना है और गाइस हमें आरे ते नीचे नीचे आते हुए हमें यह नजारा मिलाकुस देखने के लिए हिमालियन रेज का और यह बहुत जादा खुबसूरत है बहुत जारा आउटस्टेंडिंग है आँखों से जो हम देख पारे हैं वो शायद कैमरा जिस्टिफाई नहीं कर पा रहा होगा लेकिन यह बहुत जादा खुबसूरत है आप देखने में बाकि इधर देख लो सारे हैं अबी भी स्नोफूल हो रहा है ऊपर रेंजिस हैं स्नोफॉल की और यह खड़ी अपनी मोरनी इधर भी देख लो हर जगा एक्दम फ्रेश जो है हम ऊपर से आचुके है नीचे ऊपर बहुत जादा स्नोफॉल हो रहा था और ब्लैक आईस भी रोड पे जम दी ती यार र को पता है मैं यहां तक आगे हूं यह भी बहुत बड़ी बात है क्योंकि यहां पर ना कुछ ऐसा ऐसा है इन पहाड़ों में जो गाड़ी को आगे की तरफ खीचने नहीं देरा मतलब प्रेशर उतनी तरह से बन नहीं पा रहा है तो बहुत जादा रिस्की हो गया था सारी अब हम लोग आचुके हैं वापस हान ले और अब हमारा डिसाइड यह है कि हम लोग निकल रहे हैं उपसी के लिए तुशार भाई भी जादा आगे नहीं जा पाए उससे और चार-पांच किलोमेटर आगे गए थे वह लोग भी वापस आगए क्योंकि कहीं पे स्नो थी और तो उस वजए से स्नो चेंड जो है गारी चलनी पारी थी रोड पर नौर्मली रोड पर तो वो लोग भी वापस आगे और पर को जाने नहीं नहीं देती आगे क्योंकि हमारी गारिया तो इसलिए वह भी वापस आगे अब हम लोग जा रहे हैं से ब्रेक फास करने के लिए स पॉइंट है आई लव हानले जहां से इधर जाओगे तो आप पहुंच जाओगे सामने सब्सक्राइब और आप इधर जाओगे तो आप उंगल लगा फोटीला टॉप पहुंचोगे यहां भी देखो हाई रेंज में अभी भी स्नूफवाल हो रहा है आप देख सकते हो सब्सक्राइब उसके बाद ब्रेकफास करेंगे ब्रेकफास करके निकलेंगे सीधा उपसी के लिए यह थैंक्स टू विजिट अगें यह अपनी काड़ी यहां पर वे टू लिखा हुआ है सीधा 92 क्लो मेटर्स यहां लेवाले पॉइंट से पढ़ता है उमलिंगला अगर करीब 10.30 बज रहे हैं और अब हम यहां से निकलते हैं आज का हमारा प्लान जो था उंगलिंगला जाने का वो कैंसील हो गया है स्नूफॉल की वजह से तो अब हम सीधा यहां से उपसी निकल रहे हैं उपसी निकल के वहीं पर आज का स्टे रखेंगे और यह वीडियो पर एंड करते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके जाना और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना मिलते हैं आप सब्सक्राइब नेक्स वीडियो में टेल दें स्टे ट्यून एंड पावाई गाईज